तो गाइस, नेक्स्ट कोशन देखते हैं, कोशन नमबर 56, 20HP 230V 1150RPM has a 4-pole left-mound motor 882, कोई भी मोटर दे रहे हैं आपको, जब भी आपको मोटर का केटेगरी नहीं दे, तो मान लीजिए आप उसको शंट मान सकते हैं, इसका मतलब हम लोग को जब तक flux change, हम ये मान सकते हैं, शंट या separately excited, क्योंकि दोनों में किया है, flux constant होता है, तो by default वो मोटर मान सकते हैं, हम लोग कि जिसमें flux constant बनता है, तो 882 armature conductors, armature resistance is 0.188 ohm, at rated speed and rated output, the armature current 73 ampere, calculate electromagnetic torque, flux purple, rotational loss, efficiency, shaft torque, और six number है, flux reduced by 20%, find new operating speed for same shaft load, मतलब क्या है, same load का मतलब torque constant है, और आपको एक information दिए, field current 1.6 ampere हो सकते हैं, आपको कहीं पे uses data का, तो चलिए सबसे पहला अगर हमें electromagnetic torque निकालना है, तो electromagnetic torque 1 by 1 चलते हैं, हम लोग ठीक है, तो electromagnetic torque अगर मुझे निकालना है, number 1 कर रहा हूँ मैं, electromagnetic torque के लिए, तो electromagnetic torque जब निकालेंगे, तो K5 आईए, ठीक है, तो अभी हम लोगों नहीं क्या माना है, by default कोई motor का category नहीं दे रखा, तो AC motor को मानेंगे, जिसमें flux constant हो, तो 2 motor हो सकती है, फर्स separately excited, दूसरी shunt, क्योंकि shunt में भी approximately क्या होता है, flux हमारा constant मानते, ठीक है, बाकि in-depth detail में full course में बताऊँगा, तो इस तरीके से ये तो क्या हो जाएगा, K5, तो ये कितना है, 73 A, हमारे पास current कितना, armature current, 73 A, तो एक बार अगर मुझे K5 की value पता लग जाए, ठीक है, तो यहाँ से K5 क्या लिख सकते है, K5 equal to EB divided by 2 pi, N कितना है, N हमारा RPM है, 1150, 1150 divided by, multiply लगा देते, divided by 60, तो यहाँ से अगर EB निकल जाएगा, तो काम हो जाएगा, और EB निकालने के लिए अगर हमने generalized motor मानी है, तो देखिए, मैं equation नहीं रटने का बोलता हूँ, directly आप KVL लिख दीजी, यह motor की बात हो रही, तो V यहाँ से, तो यहाँ से क्या हो सकता है, KVL गोम यह, क्योंकि current यहाँ से inject करेगा, तो यहाँ से V minus IA RA minus EB equal to 0, ठीक है, तो यहाँ पर EB की value कितनी निकला आएगी, EB equal to supply voltage कितना देरिखा आपको, 230, यह 230, 230 volt, तो यहाँ पर 230 minus 73 into current कितना है, RA current, armature current 0.188, तो यहाँ से जब calculate करेंगे हम लोग इसको, तो यहाँ पर 230 minus 73 into 0.188, तो यह हो जाएगा, EB equal to 216.276, और इस EB की value को मैं कहां रख दूँगा, यहाँ पर रख दूँगा, तो इस हिसाब से यहाँ पर क्या आजाएगा, 60, 216.276, ठीक है, और इसको जब solve कर देंगे हम लोग, तो इंटो 60 भी करी देता हूँ, यह 60 उपर आ जाएगा, 60, 60 divided by 2 pi into 1150, जब इसको solve करेंगे हम लोग, तो कितना आ जाएगा, 60 divided by 2 pi into 1150, तो यह आ जाएगा 1.79, 1.79 क्या हो जाएगा, K5 का value हो जाएगा, इस K5 की value को यहाँ पुट करूँगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 1.79 into 73, तो कितना आ जाएगा value, यह आ जाएगा, 73 से multiply करेंगे, तो 131, 131.16 newton meter, तो पहले का answer क्या आ चुका है हमारा, 131.16 newton meter, तो electromagnetic torque निकल चुका है, तो अब हमें पूछा है, second में flux purple पूछा है, ठीक है, आपको gate examination में इतने सारी चीज़े नहीं पूछी जाएगी, आपको EAC के mains में, mains exam में इतने सारी चीज़े पूछी जा सकते हैं, तो पूछते ही है, ठीक है, तो यहाँ से, जो phi है, वो क्या है, flux purple, तो यहाँ पे phi equal to कितना हो जाएगा, EB into 60 into A, divided by P, N, Z, तो यहाँ value put कर दे, तो value put कर देंगे, तो EB अभी हम लोगों ने निकाला, EB कितना है हमारा, 216.27, 27, उसके बाद 60, number of power path कितने है, lap है, तो lap में कितना होता, number of pole के बराबर, तो number of pole के बराबर रख दिया हम लोगों ने, ठीक है, उसके बाद P कितना है, P number of pole, मतलब यह दोनों लिखने की जरूत नहीं है, तो मैंने दोनों 4 को भी हटा दिया, और यहाँ से भी हटा दिया, कि number of pole के बराबर है, इस पीड कितना है, 11, 1150 into number of conductors कितने है, 882, तो 882 क्या हो जाएंगे, number of conductor हो जाएंगे, तो यहाँ से 200.27 into 60 divided by 1150 into 882, तो इस तरीके सा आजाएगा, flux purple जो आजाएगा, 0.0127 वेबर, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या बोल देंगे, flux purple को, कि 0.0127 वेबर, तो यह flux की value आ गई, उसके बाद आप से पूछिए, rotational loss, तो मैं थोड़ी दिर के लिए diagram रफ कर देता हूँ, यहाँ पर, diagram रफ कर देता हूँ, कि यहाँ पे हम लोग को, यह diagram का कोई भी use नहीं, क्योंकि equation लिखने के लिए बताई थी, आपको motor road generator का equation रटने की जरूत नहीं, आप diagram बनाईए, आप KVL घुम जाएंगे, तो equation याद हो जाएगी, और याद करने के जरूत नहीं, आप लिख लेंगे, KVL लिखते से आपको equation पता लग जाएगी, rotational loss अगर निकालना है हमें, तो rotational loss क्या होता है, यहाँ पर अगर हम लोग देखें, तो rotational loss, या तो हमारा mechanical power developed, mechanical power developed, minus rotational loss, rotational loss, equal to क्या मिल जाएगा, मुझे, shaft power, shaft power अभी मिलेगा, mechanical develop में से, rotational minus कर दे, तो shaft power मिल जाएगा, तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, कि rotational loss अगर निकालना है मुझे, तो यह उस side ले गए, तो rotational loss, rotational loss, equal to, P mechanical, minus PSH, और shaft power तो हमें क्या दे रखा है, direct rated की बारे वह पूछा, rated के उपर निकालना है, सब कुछ, rated speed, at rated output, तो हमारे पास 20 HP गीवन है, पट, mechanical power developed हमें, निकालना है, तो EB into क्या हो जाएगा, आईए, minus 20 into 746, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, इसमें से अगर हम लोग कर दे तो EB कितना हो जाएगा, यह हमारा, 216.276 into 73, और minus, यह कर देंगे हम लोग, 20 into 746, तो हो जाएगा, 868.14 watt, that is rotational loss, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, rotational loss को भी, 868.14 watt, ठीक है, तो मैं इसलिए, यहाँ answer इसलिए लिख रहा हूँ, क्योंकि आप में से बहुत students क्या करेंगे, वीडियो को pause करेंगे, खुद solve करने कोशिश करेंगे, तो उनके लिए answer मेच हो जाए, इस वज़े से आपको बार-बार यहाँ देखना नहीं, answer को मेच करने के लिए, direct यहीं पर लिख दिये मैंने, ठीक है, अब आपसे पूछा है, efficiency, तो efficiency क्या होता है, number 4 पूछा है आपसे, efficiency, efficiency मतलब output upon input, या फिर output upon क्या कर सकते, output plus losses कर सकते, ठीक है, तो losses कौन से होगा, एक तो rotational loss होगा, बाकी क्या loss हो जाएंगे, हमारे, कि field में loss और armature में loss, तो हम क्या बोल देंगे, अगर मैं losses निकालूं, तो losses, equal to, losses, यहाँ पर rotational loss तो है, 868.14, rotational loss तो ही है, plus, IA square, armature मतलब 73 का square, into 0.188, यह वाले loss भी होगे, plus, अब मान लीजे, field, जो shunt, field, जो भी हमको, क्योंकि motor का specification तो given नहीं है, सिर्फ और सिर्फ, field current available है, तो अगर हमारे पास RSH नहीं, अगर shunt motor होता, तो shunt का resistance given होता, तो हम क्या कर सकते थे, कि IF square into RSH करते, बट हमें नहीं पता, यह separately है, कि shunt है, मुझे कुछ भी information नहीं है, इस वज़े से मैं क्या कर दूँगा, directly, क्योंकि apply voltage में क्या कर दूँगा, अगर separately होता है, दो voltage अलग-अलग available होते, बट यहाँ पर एक ही voltage available है, तो इसको मैं shunt मान के क्या बोल सकता हूँ, कि 230, 230 into, 230 into 1.6 field का current, तो V into IB क्या होगा, पावर ही होगा, तो यह हमेशा loss में चली जाएगा, तो इतना, अगर इसको सबको plus कर दे, तो 73 square into 2.188, plus 230 into 1.6 plus 868.14, ठीक है, 14 की जागे, 17 होगया वैसे तो, तो 22, 2238.022, ठीक है, 0.14 की जागे, मुझसे केलसी में, 0.17 होगया, गलती से, पर मैं बार-बार नहीं कर रहा हूँ, आपका time बचाने के लिए, आप solve कर लीजेगा, approximately losses इतना रहेगा, अगर losses रहेगा, तो efficiency क्या कर दें हम लोग, output हमें पता है, output कितना हो जाएगा, हमारा, 20 into 746 divided by 20 into 746 plus losses 2238.022, ठीक है, 746 क्योंकि HP को मैंने काई में change किया है, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, 20 into 746 divided by 14920 plus 2238.02, तो यह आजाएगी, into 100% कर लीजेगा, तो efficiency आजाएगी, 86.95%, तो यहाँ पर efficiency कितना हो जाएगा, 86.95% efficiency आजाएगी, अब आप से पूछा है, shaft torque, तो shaft torque भी मैं कहाँ निकाल दो, बाकी तो मिरे पर सब जगे नहीं है, तो मैं कुछ चीजे में rough कर देता हूँ, तो यहाँ पर पहला दूसरा तीसरा चीजे रफ कर देते हैं, क्योंकि अब यहाँ से हो सकता है, BKMF का काम पड़े हमें, BKMF का काम पड़ सकता है, ठीके, तो इतना चीज मैं rough कर देता हूँ, इधर से और यह वाली चीज भी मैं, यहाँ से rough कर देता हूँ, rotational loss का मुझे शायद काम नहीं पड़ेगा, ठीके, efficiency का भी मुझे अब काम नहीं पड़ेगा, तो यह पूरी चीजे में rough कर देता हूँ, ठीके, तब यहाँ से मैं चालू कर देता हूँ, फोर्थ नमबर, फोर्थ नमबर, शाफ्ट टॉर्क, तो शाफ्ट टॉर्क अगर निकालना है मुझे, तो शाफ्ट टॉर्क के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, पावर, शार्फ पावर, शार्फ पावर divided by 2 pi n by 60 तो यह कितना हो जाएगा शार्फ पावर? 20 into 746 into यहाँ पर 60 divided by 2 pi into 1150 ठीक है? एक 0 से 1 0 चले जाएगा तो यहाँ पर 2 से 1 यह भी चले जाएगा तो कितना हो गया? 746 into 6 और divided by, divided by कितना हो जाएगा? divided by pi into 115 तो यह हो जाएगा 123, 123.95 newton meter इसको क्रॉस चेक करने का तरीका बता देता हूँ मैं आपको कि क्या सही है या गलत है? 123.95 newton meter देखो, electromagnetic torque जो भी रहेगा उसमें उससे जो shaft torque आएगा, वो कम ही आएगा क्योंकि कुछ ना कुछ rotational जो में जो power जा रहा है rotational power loss हो रहा है तो उसमें भी कुछ ना कुछ lost torque भी होगा तो कई बार आप से पूछते हैं कि lost torque बताएगा तो lost torque का मतलब है कि lost power तो यहाँ पे lost torque का मतलब एक electromagnetic torque में से shaft torque माइनस कर देंगे तो जो बचा हो इन दोनों के जो difference हो क्या हो जाएगा loss के अंदर जाने वाला torque हो जाएगा lost torque आगे चलते हैं हम लोग यहाँ पे पूछा है six number बहुत interesting है लास्ट वाला question कि six number में पूछा है कि if the flux reduced by 20% find the new operating speed for the same shaft load same shaft load का मतलब क्या है कि torque constant है ठीक है torque constant हो गया इसका मतलब जो नया flux है वो कितना हो जाएगा 20% reduce हो गया तो बचा हुआ कितना है है ना 20% तो बचा हुआ कितना है point 80% of five one ठीक है 20% reduce हो चुका है तब यहाँ पर आपसे पूछा है कि find the new operating speed पूछी तो eb इस proportional to क्या हो जाएगा n5 हो जाएगा तो यहाँ से क्या बूल सकते हैं हम लोग eb2 divided by eb1 eb1 equal to n2 divided by n1 equal to 52 divided by 51 ठीक है तो यहाँ पर eb2 हमें नहीं पता eb1 पता है हमें eb1 कितना हो जाएगा 216 और यहाँ पर जब हमारा फ्लक्स अब देखो टॉर कॉंस्टेंट है तो टॉर कॉंस्टेंट की वज़े से एक दो चीजे और निकल सकती है तो यहाँ पर मैं value put कर लेता हूं eb2 नहीं पता eb1 कितना है 216.276 equal to n2 मुझे निकालना है n1 कितना है 1150 यह हो जाएगा 0.851 और यह हो जाएगा 51 तो 5151 cancel out तो सिर्फ और सिर्फ unknown क्या है eb2 eb2 निकालने के लिए मैं क्या करूंगा इसको तो पहले मैं rough कर देता हूं तो यहाँ से क्या पता चलेगा मुझे कि अगर torque constant है और flux में change हो रहा है तो मुझे पता है constant torque का मतलब है torque constant का मतलब यह भी कर सकते हैं हम लोग कि T is proportional to क्या है 5 Ia तो यहाँ पर क्या बूल सकते हम लोग कि 52 Ia2 equal to 51 Ia1 ठीक है तो यहाँ पर Ia2 कितना हो जाएगा नया current कितना हो जाएगा कि 51 तो 51 है 52 कितना है हमारा 0.8 times of 51 into Ia1 current कितना है 73 तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा 73 divided by 0.8 इसका मतलब नया जो current है वो क्या है 91.25 एमपेर ठीक है तो नया जो armature current हो कितना हो जाएगा 91.25 इस तरह से वापस से equation अगर लिख लें तो यहाँ से V minus IaRa minus Eb2 equal to 0 तो Eb2 कितना आ जाएगा यहाँ पर supply कितना है 230 minus 91.25 into 0.188 तो यहाँ से EB2 आ जाएगा 91.25 into 0.188 तो यह हो जाएगा हमारा 212.845 फूल्ट ठीक है तो यहाँ पर रख देंगे हम लोग तो इस तरीके से 212.845 divided by 216.276 equal to N2 into 0.8 divided by 110 तो N2 जो निकलेगा वो देख लेते हैं अभी हम लोग 212 divided by ठीक है और into 1150 divided by 0.8 तो यहाँ पर स्पीड आ जाएगी 1414.69 RPM तो इस तरी से नया स्पीड आपका आ चुका है 1414 तो इसका मतलब क्या हो जाएगा देखे गाईस यहाँ पर क्या है flux reduce हुआ तो speed क्या होगा कहीं ने कहीं increase होगा क्योंकि यहाँ पर flux के साथ भी चीज़े होगी ऐसा नहीं कि बिना flux के चीज़े हो जाएगी ठीक है तो यहाँ पर जब भी flux में कमी आएगी आप यह देखिए कि EB is proportional to N5 तो 5 में क्या हो जाएगा जब speed की बात करेंगे हम आपको सारे parameters निकालते सिखा दिये हैं अब I hope आप DC का कोई साभी numerical नहीं छोड़ पाएंगे और सारे cases हम लोग ने वन बाई चाहे series की बात करें चाहे हम लोग long shunt generator की बात करें चाहे design problem की बात करें everything will be covered आपका सब कुछ cover हो चुका है ठीक है और यहाँ पर आपको क्या करन पड़ेगा so at this note everything has been covered अब आपका कुछ भी DC मशीन में बाकी नहीं हो चाहे design problem की बात करें चाही operational जितने भी problem से उनकी बात करें चाहे series हर चीज हम लोगोंने cover कर यह जो कि gate examination में पूछी जा सकते है अब बात करते हैं हम लोग कि आप इन questions को करके जितने भी questions करें है इतने questions अगर आपने कर लिए copy बहुत अच्छी maintain कर ली तो उसमें concept के सांसात question दोनों ही discuss है इससे बाहर gate to identity का paper नहीं जाएगा DC machines के लिए अब बात करते हम लोग कि क्या 16 question में सबको DC cover होगे यस हो गया gate examination के हिसाप से हो गया बट DC में सबसे ज़्यादा design problem आती बेसिक छोटे-छोटे theoretical concept बहुत ज़्यादा पूछे जाते है other exams में क्यों gate में theoretical problem नहीं आती DC से हमेशा numerical problem ही आती है इस वज़े से DC में बहुत ज़्यादे theoretical questions नहीं आएंगे gate examination में बट वहीं ESC की बात करें चाहे SSC JEE की बात के जितने भी छोटे exams होते हैं वहाँ पर DC जितने भी हमारे जिसमें दो गंटे में 100 questions करने टाइप की जितने भी paper होते उन सब paper में DC machines से बहुत चोटे-चोटे questions आते हैं like armature reaction में क्या होगा, interpol का roll क्या है, सारी चीजे चोटे-चोटे-चोटे-चोटे जितने भी design problem है, सारी चीजे आती है तो उसके लिए आप full course का इंतजार करिए, full course में everything will be covered, आपको हर एक चीज सिखाई जाएगी, कि ये क्यों होता है, कैसे होता है, हर एक चीज, जब आप full course पढ़ लेंगे तो आपका दिमाग बिलकुल खुल जाएगा, आपको broad mind से सोचना सिखा दिया जाएगा, क्योंकि अ हां पर जब आपको machine बेस मजबूत होगा और इस base के लिए देखो बार-बार में क्या लगा रहा हूँ, KBL, KCL बार-बार गुम रहा हूँ, तो network का knowledge बहुत जरूरी है, अगर आपका network is strong है, तो आप machine सीखने में आपको बहुत help होगा, machine में दो चीज जाएगे, imagination और दूसर करवाया जाए, कि इस तरह से machine सारी चीज़े हो सकते, इस तरह से हो सकते, वाकई आपने जो देख रहे हैं, आपके आसपास जो भी देख रहे हैं, वही performance जो हो रहा है, वही आपको feel करना है, तो अगर हम लोग असली form में machine देखे, असल form में machine बहुत simple है, बट उसको क्या है हम लोगों ने complicated बना दी, इतना complicated करने की जरूत नहीं है, actually books में भी क्या होता है, कि author को exam point officer नहीं, एक particular चीज़ को देखते हुए नहीं किताब लिखता है, बड़े range में देखते हुए किताब लिखता है, इसलिए books are complicated as compared to जो पढ़ाता है, तो यहाँ पर मैं समझाने की कोश करूँगा आपको in-depth कि सारी चीजे किस तरह से आपके दिमाग में fit हो जाए, बड़ी आसानी से, एक बार आप machine पढ़के देखिए, promise आपको guarantee देता हूँ कि बहुत अच्छे सा आपके दिमाग में fit हो जाएगा, आप lifetime मुझे याद रखोगे, बट वो सब कुछ full course में available हो पाएगा as a time being, for get 20 aspirants, आपके लिए एक छोटा सा तवफा है, कुछ questions का कि जिससे कि आपका ring बहुत अच्छा आ जाए, क्योंकि ये machine power system for electronics पहुती crucial subject से आपके ring लाने में, ठीक है guys, all the best, आप पढ़ते रहिए, मन लगाते रहिए, बिल्कुल demotivate नहीं होना है, बिल्कुल अपना आपका self-belief नहीं खोना है, self-confidence नहीं खोना है, आप करके रहेंगे, आप जो पढ़ेंगे वही exam में आएगा, ये सोच के आप पढ़ाई करिए, okay then, till then, bye, take care, all the best